Hello friends, Nayak engineers में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो लाइव वीडियो है Encasing pipe culvert का, और इस वीडियो में हम जानेंगे Encasing pipe culvert के बारे में कि हम Encasing pipe culvert कैसे बनाते हैं और किस जगह पर बनाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए एंड तक, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर दे, ताकि जब भी कोई ऐसा हमारा नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये हमारा Encasing पाइप है और इसमें हमने प्लेटें भी लगाई है Encasing के लिए। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इसकी हमने पीसीसी कितनी की है। तो यहाँ पर जो हमने पीसीसी लिया है Encasing वाले पोर्शन का, वो है 1930 एम एम का लिया है, मतलब कि 1.930 मीटर का। और यहाँ पर हमने पीसीसी के बाद डेढ़ सौ डेढ़ सौ एम एम का दोनों तरफ से ऑफसेट छोड़ा है। उसी के बाद हमने प्लेट को लगाया है Encasing पोर्शन के लिए। अब हमने जो प्लेट लगाई है वो लगाई है हमने, जो हमारा Encasing पोर्शन है वो है 1630 एम एम का यहाँ पर, क्योंकि जो हमारा यहाँ पर पाइप का जो डायमीटर है वो 1000 एम एम का है। तो हमारा यहाँ पर जो Encasing वाला पोर्शन हो जाता है 1630 एम एम का। उसके लिए फार्मूला होता है, मैं आपको फार्मूला बता देता हूँ। फार्मूला है 1.6 डी, जहाँ पर डी होता है inner diameter of pipe. Okay, तो अगर ये हमारा 1000 एम एम का पाइप है तो 1000 एम एम में हम 1.6 का इंटू कर देंगे तो ये निकल आएगा 1.630 मीटर, 1630 एम एम का हमारा Encasing वाला पोर्शन रहेगा। तो यहाँ पर जैसा कि हम देख सकते हैं, यहाँ पर हमने Encasing वाला पोर्शन में कंक्रीट कर ली है 1630 एम एम जिसकी चौड़ाई में किया है। तो अब इसके ऊपर हम क्या करते हैं, Encasing स्लैब करते हैं, तो उसका भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये Encasing स्लैब हो चुकी है। इसमें हमने स्टील यूज़ किया है। स्टील का वीडियो तो मैं आपको बता बता नहीं सकता क्योंकि ये मेरे आने से पहले इसका स्टील बन के ये कंक्रीट भी हो चुका था। तो दोस्तों, जैसा कि हम यहाँ देखते हैं कि इसमें Encasing कंप्लीट हुआ है, लेकिन जो इसमें स्टील यूज़ किया गया है वो स्टील 10 एम एम का है और 150 एम एम की स्पेसिंग पर है। और यहाँ पर बॉटम जाल और टॉप जाल दोनों इस दोनों ही यूज़ की हुई है। अब हम बात कर लेते हैं कि हम Encasing वाला pipe culvert क्यों बनाते हैं, ठीक है। तो Encasing वाला pipe culvert हम उस जगह पर बनाते हैं जिसमें क्रस्ट लेवल काफ़ी कम हो, मतलब कि उसका जो क्रस्ट लेवल है वो 600 एम एम से कम हो, तो उस जगह पर हम Encasing वाला pipe culvert डिज़ाइन करते हैं। क्रस्ट लेवल कम होने से जो हमारा अर्थ क्वेश्चन होता है वो भी कम होता है, जिससे कि हमारे पाइप पर लोड ज़्यादा होता है, उससे हमारा पाइप में डैमेज होने की संभावना होती है। इसीलिए हम उस जगह पर Encasing वाला pipe culvert बनाते हैं। Encasing होने की वजह से हमारा जो पाइप होता है वो थोड़ा और स्ट्रॉन्ग हो जाता है और वो काफ़ी लोड हमारा पहले की अपेक्षा ज़्यादा लोड सहन कर सकता है। इसीलिए हम Encasing वाला पाइप डिज़ाइन करते हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.